अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? क्रीमी क्रीमी और चीज़ी सा pasta खाने को मिल जाए फिर तो दिल खुश हो जाता है। White Sauce pasta तो हर किसी का बहुत ही फेवरेट होता है, बहुत ही यमी लगता है खाने में। तो आज White Sauce pasta बहुत आसान तरीके से बनाऊंगी मैं। तो सबसे पहले पानी को गर्म करके pasta डाल के पास्ते को अच्छे तरीके से उबाल लीजिए। आप सब मेरे चैनल को subscribe तो कर देते हैं लेकिन bell icon को बिल्कुल भी नहीं दबाते हैं और इससे मेरी एक भी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं जाती है। तो प्लीज़ bell icon को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो pasta अच्छे तरीके से उबल गया, उसे निकाल लिया मैंने। और फिर एक पैन में डाल लीजिए थोड़ा सा butter या फिर घी डाल दीजिए या फिर ऑयल डाल दीजिए और थोड़ा सा डाल दीजिए बारीक कटा हुआ लहसुन और शिमला मिर्च, प्याज। यहाँ पे आप और भी वेजी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद है वो डाल दीजिएगा। और फिर इसे थोड़ा सा इसे फ्राई कर लीजिए जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे तरीके से फ्राई कर लीजिए। और फिर इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए हरी मिर्च, जिन्हें स्पाइसी पसंद है, और इसे अच्छे तरीके से फ्राई करके इसे निकाल लीजिए। और फिर इसी पैन में हम डाल देंगे butter. जब butter अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए तो फिर इसमें डालिएगा एक चम्मच मैदा डाल दीजिए। और फिर लो फ्लेम करके ना इसे अच्छी तरीके से बिल्कुल भूनना है जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे ना, बिल्कुल अच्छी तरीके से भूनिएगा। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है, बहुत अच्छी आती है। तो इसको अच्छी तरीके से भूनने के बाद फिर इसमें डाल दीजिए एक गिलास दूध और इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए, एक भी लम्स ना रहे, बिल्कुल अच्छे तरीके से मिलाइएगा, बिल्कुल क्रीमी क्रीमी हो जाएगा ये। बहुत ही यमी लगता है ये White Sauce pasta. इसको ना बिल्कुल यूँ ही ऐसा करके अच्छी तरीके से चलाते रहना है जब तक ये बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा सा ना हो जाए। ये ये देखो बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सा हो गया ना ये। और फिर इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा chilli flakes, oregano, काली मिर्च और नमक। और ये वाइट सॉस बनके अच्छे तरीके से रेडी है। कितना आसान है वाइट सॉस बनाना। तो ये देखिए बहुत आसान तरीके से ना वाइट सॉस बना सकते हैं आप। तो बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे चला लीजिए बिल्कुल इस, इस तरीके से। ये कितना क्रीमी क्रीमी लग रहा है ये और बहुत ही यमी लगता है ये, बहुत ही यमी। आप इसे ना पिज़्ज़े पे भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही यमी बनता है पिज़्ज़ा भी इससे। तो ये देखिए अब इसमें डाल दीजिए फ्राई किया हुआ वेजी और pasta और इसको अच्छी तरीके से मिला लीजिए। White Sauce pasta बहुत ही यमी लगेगा आपको खाने में। एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। जब आपका वाइट सॉस बिल्कुल बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो उसमें थोड़ा सा दूध डाल दीजिएगा और इसे अच्छी तरीके से मिला के एक से दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से पका लीजिएगा इसे। तो ये देखिए कितना यमी लग रहा है। तो इसे थोड़ा सा चीज़ी करने के लिए चीज़ डाल देती हूँ मैं इसमें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही अच्छा। तो ये देखिए White Sauce pasta बनके रेडी है, कितना यमी लग रहा है ये। और टेस्ट तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है ये। एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो please like share ज़रूर कर दीजिए, अपने सारे फूडी फ्रेंड को ना शेयर कर दीजिए। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ नीचे लाल बटन दबा के चैनल को subscribe कर दीजिए और bell icon को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।